ग्राफ्टनून क्लास दिस इस नेक्स ट्रॉपिक ऑफ जी के आम बभीता देव अंगन एंड एज नो बेटा की मैं मैं जी की पढ़ाती हूं है ना जी के अर कंप्यूटर तो अब हम पढ़ने वाले हैं अन्वियूज्वल प्लांट्स इन ट्रीज जो कुछ प्लांट्स होते हैं जो ओट पटांग दिखते हैं ओट पटांग समझते हो अजीब और गरीब ओके तो अन्यूज्वल प्लांट्स एंड ट्रीज यह जो हैं इस ट्रॉपिक के बारे माज हम दिसकुशन करने वाले हैं ना प्लांट्स ग्रों प्लांट्स इन दिफेरेंट शेप्स इन प्लांट्स इन दिफेरेंग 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 इसका नाम क्या है एलिफेंट फूट है है न मैं आंसर पहले ही बता दी यह एलिफेंट फूट जो प्लांट है वो इतना अजीब दिख रहे है ठीक यह जनली एंबिया से है और यह ऐसा लगते है जैसे कोई पत्थर है उसके उपर में मितलब पेड लगे हैं है ना तो यह पत सब्सक्री तक सब्सक्राइब यह चुटी को नेक्स प्लांट है जो दिखिने में तो इतना सुन्दर दिख रहे हैं ऐसे लगए ग्रैप्स हैं आदे लोग का तो क्यूंकि थंडे की दिमी अंगुर जादा आता हैं कुछ लोग को ब्लैक कलर का पसंद है कुछ लोग को ग्रीन कलर का अंगुर बहुत जादा पसंद है तो यह तो दिखिने में तो इतना क्यूट दिख रहे हैं सुन्दर दिख रहे हैं बट एक्चली इस प्लांट इस वेरी पॉजनस पॉजनस मतलब जैरीला है अगर आप इसको खाओगे तो हो गया फिर जैराम जी की ठीक है तो इस प्लांट इस और इस और मेक्सिको कोई नहीं प्लांट इस मिर्ए ज्येस पॉजनस नहींग की है टू जैरीला होते हैं अर मेका जना कम प्लांट इस का नाम है जैलीपिं क्या है बाकि जो प्लांट इसको पढ़ना है समझने और भरना है आई बत समझ में ठिक जैसे मैं दो प्लांट के बाहर बता देती हूं बाकि तो आपको खुद को ही करना है यह देकिए यह तो चुई मुई बोलते हैं चुई मुई जानते हूं दुनाट टच यह पधा इसको वैसे पंटिया से सिकूर जाती है इसको दूसरे जगह पर की बोलते हैं इसका नाम है नमिमोसा प्यूडिका यह इस प्लाइड का नाम है फॉरन नेम है यह हम लोग इसको चुई मुई बोलते हैं हिंदी में और इंग्लिश में बोलते हैं do not touch इनार लोकल लाइग्वज अपन अब है हमारा नेक्स प्लांट सेवन्थ नंबर का जैसे में बता रही हूं एक डर्जर्ट प्लांट है इसके लीव चोटा रहता है जैसे बड़ा होते जाती है यह पहले तो नॉमल रहेंगी फिर बड़ी होती जाएं तो किसी का गुंगरालू बहुते हैं तो कुछ ऐसे ही देखो बगल में ने बटा आपको मस्त डाइग्राम भी दिया है यह बढ़िया मतलब हमारी जीके बुक क यह कॉलिटी मेरे को बहुत अच्छा लगता है क्या कि कि किसी चीज़ को एक्सप्रेइन करते हैं किसी चीज़ के बारे में बताते हैं तो इसका बाकाइदा डाइग्राम बगल में देते हैं ताकि कोई confusion में तो कोई मतलब क्या बलना चाहिए ऐसा ना हो कि नहीं हम तो कभी बुक में भी नहीं देखें नेट में देखें ऐसा कुछ भी नहीं मतलब आपको जस्ट कर्सपाउंडिंग क्या करेगा उसके बगल में डिस्क्रिप्शन के बगल में आपको डाइग्राम देते हैं तो इसमें कोई confusion and attention ही नहीं है आप उसको देखके भी क्या कर सकते हो गैस इसको आप लोग को देख लीजेगा डबलु एल वी डबलु आई टी एसच आई एंड मिरा बिलीज मिरा बी आई लाइस आप जैसे भी प्रणंशेट करना चाहते हैं आप प्रणंशेट कर लीजे ना एट्थ वन इस वाट यह देखो यह तो ऐसा लग रहा है अभी हैस्ट स्टाइल चाहर लड़के लोग का क्या वलू इधर साइट साइट में पूरी कटिंग रहती है बीच में जबू जबू बाल रहते हैं इधर अगल बगल से लगते हैं पुरा बाल गाया है बेंचंदवें है ना देज स्कानोपी चैनपी मतला होता है चंदवा ठीक तो यह ऐ स्टाइल मैंना डीसेंट रहा करो अच्छी लीखती हो खेर कोई नहीं फैशन की सांथ कभी कभी जाना चाहिए ठीक है डों टेकिट परसनली मैं किसी को बोल नहीं रही हूं चली अलग बात है तो यह जो पेड है वह आपको अमरेला के जसे दिख रहे हैं दिख रहे हैं इस ड्राइट इंटो रेजिना वेजी क्योंते सूक भी जाते हैं तो इस प्रेड का नाम के है ड्रेगन ब्लॉड ट्री इसका नाम यह झिसका कलर कर है राड कलर के हैं आशी ON गहीं अगर कूस डॉट हो तो आप मुझे तुरंट रहा जाएगा हैं तो परिए आपने हैं गया ग उन्होंने क्या किया है हमारे जो country है उसमें हमारी country के अंदर मतलब हमारी society में बहुत से changes इन्होंने लाए हैं तो कौन से changes radical changes exponentially बहुत सारी चीज़ों को बदला है exponentially नहीं बहुत सारी चीज़ों को बदला है और इनी के कारण से आज हम अभी मतलब इतने independent और सही तरीके से रह रहे हैं बहुत सारी rules and regulation को follow कर रहे हैं जो rules regulation दिये हैं या जो हम में restriction था girls को तो पहले बहुत restrict करके रखे जाते थे तो यह सबी चीज़ों हमको जो freedom मिली है वो इनी सबी जो freedom fighters है या जो social reformers है उन्हीं के कारण से मिला है तो उसके बारे हमको जान भी चाहिए ओके पहला है first one he is considered as a pioneer of the modern Indian renuncence then he is also founded the brahmo समाज brahmo समाज बोलते हैं इन 1830 नेम हीम तो राजर राम मोहन राजी हैं जिन्होंने modern Indian की जो वो स्थापना की है और इसको ब्रहम समाज की भी founder है 1830 में उने क्या किया था found किया था okay so his name is what Raja Ram Mohan Roy इनके बारे में बताने का जूरत है यह तो हर को ही जानते है और अगर नहीं जानते हो तो फिर तो गड़बड है भई आपको जानना चाहिए तो I'm not going to read the clues about his famous personality है इसके बारे में इनके बारे में पढ़ने नहीं चाहरे हूं आपको पढ़ना है इसको now the next one is what fourth often called Acharya he is considered the national teacher of India अरेवाद देखे नेशनल teacher को ने तो विनोबा भावे जी है जो national teacher कहलाते है okay यह अचारी के नाम से भी जाना जाते है ठीक now next one is what the last मैं पढ़ रही हूं see set see मतलब कोई girl की बात हो रही किसी madam की बात हो रही किसी woman की बात हो रही है she set up the teosifical society in India and found for the rights of India's woman यह क्या किये इंडिया की woman के लिए लड़ी जिनका नाम है this is what any besant any besant है जिन्होंने इंडिया की sorry इंडिया के बोलती हूं women's के rights के लिए क्या fight किया आरा समझ में now next seventh one is what he was the Indian society worker known for his rehabilitation of the poor people suffering from leprosy तो यह कैसे social worker है जो लोगों के लिए struggle किया जिसका नाम है बाबा आम टे तो यह सबी चीज़े आपको पढ़ने हैं समझनी हैं फिल करनी है connecting us को तो पढ़ाने का simple सा logic है कि ऐसे कुछ famous bridges हैं जो एक country से दूसरी country को connect करता है एक city से दूसरी city को connect करता है इसलिए हमें famous cities और beautiful sorry famous जो bridges हैं या जो beautiful bridges हैं उसके बारे में हम बात करेंगे जैसे पहला bridge है this bridge is the most popular attraction of the San Francisco and it was opened in 1937 for the general public ये 1937 में बना San Francisco में situated है जिसका नाम है golden gate bridge I think ज्यादा इसको explain करने का जूरत नहीं है मुझे क्योंकि ये जो bridges हैं उसके बारे में आपको खुद को पढ़ना और समझने कि ये bridge कहां पर situated है नहीं जादा कुछ है नहीं जैसे आपको बोले San Francisco में कौन सा bridge situated है बेटा तो आपको उस दूरन नामादना चाहिए golden bridge है golden gate bridge है San Francisco में है same वैसी आपका जो Sydney में bridge है उसका बात हो रहा है Sydney और Australia में इसको सिंबल के जैसे यूस करते है that is Sydney में कौन से bridge है Sydney वाट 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 हरबर विज ओके 6th में जैसे दिया आपका एक old beautiful old bridge है standing in the grand canal in Venice sorry and it is the one of the best attraction of the city बहुत ही इतना सुंदर design है तो बोलना चाहिए इतना सुंदर architecture है कि यह पूरे city को क्या करते है ना मतलब जिससे बोलते हैं कि हम इस जगा पर यह देखने जा रहे हैं तो कुछ लोग इस bridge को ही specially देखने के लिए जाते हैं ठीक है पहले तो book complete करिए book complete करने के बाद page number 43 तक आप उसको learn करना start केजे 41 42 43 रही सही या एकदम hard and fast लोगे तो आदा गंटा लगेगा आपको याद करने के उससे जादा time नहीं लगेगा okay so this is your work and you have to learn the page number 41 42 and 43 of your gk book okay बेटा bye have a nice day bye